एक तिन जंगल का राजा सेर बहुत बीमार पड़ गया और उसको लगा कि अबवा नहीं बचेगा उसने सोचा कि अपने कार्य भार को किसी को सौप देता हूँ बहुत सोचने और मन्थन करने के बाद उसने अपना उत्रादिकारी एक बंदर को बनाया एक दिन एक बगरी अपनी समस्य को लेकर बंदज के पास पहुँची उसने कहा कि मेरी समस्य का हल बताओ बंदर थोड़ी देर इधर उधर देखता रहा मानो गहन पर इच्छन कर रहा हूँ थोड़ी देर में वा एक पेड़ पर चड़ गया और उसकी डाली में इधर उधर इस डाली से उस डाली पर छलांग लगाता रहा थोड़ी देर के बाद बंदर पेड़ के नीचे उतरा बकरी ने उससे पूछा मेरी समस्य का समधान हुआ बंदर बोला माई ने बहुत प्रयास किया प्रयास में कोई कमी नहीं रही रही हो तो बोलो बकरी सुनने कर आश्चर चकित हो गई और उसके दिमाग में आया कि राजा राजा होता है बंदर बंदर होता है बंदर होता है